हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का SCIENCE DEEWANE VIDYAKUL में। कैसे आप सबके सब अच्छे होंगे? जितने भी बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी को गुड इवनिंग। जल्दी से लिंक को शेयर कर दीजिए ताकि सारे बच्चे आज की क्लास को हमारे साथ पढ़ सकें। आप सभी को पता है कि आपका जो चौथा चैप्टर था प्राणी जगत वो स्टार्ट हो गया था और हम इसमें पढ़ रहे थे कि संघ किस तरीके से एक दूसरे से वर्गीकृत है। अभी तक हमने बहुत सारे संघों को कंप्लीट कर चुके हैं, पॉरीफेरा पढ़ चुके हैं, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida पढ़ चुके हैं। सभी को क्लियर था जहां तक हमने पढ़ा था। जितने भी बच्चे आ चुके हैं, good evening Kanchan, Muskan, Mattiya, Vishnu, Sahil, good evening Shaurya, good evening Nidhi Roy, Prashant, Kanchan, mafia, sorry हाँ mafia, Akshay, Abhay Kumar, Akhilesh, Lata, good evening Vishnu, good evening सभी को good evening, Nitesh Yadav, Surya, Drashti, Vishal Yadav, Ranjan, the Amit Yadav, Shahil, Rupali, Manish Kumar, Nidhi Roy, Aarti Kashyap, Naveen, Aman Sagar, Prashant, सभी को good evening. Aman Sagar, Rohit Kumar, good evening, good evening, good evening. Link को शेयर भी कर दीजिए, खुद गुड इवनिंग बोल करके भाग जाओगे फिर, है ना। लिंक को शेयर कर दीजिए। आज की क्लास फिर सारे बच्चे अभी स्टार्ट करेंगे थोड़ी देर में, क्योंकि फिर बच्चे बीच में ज्वाइन होते हैं तो मैम समझ में नहीं आया, इसलिए पहली ही टाइम पर पहुंचो। और अगर कोई पहुंचा नहीं है टाइम पर तो आपका काम है कि उसको क्या करना है, लिंक को शेयर करना है, ठीक है। सभी को good evening. Laxmikant, Rohit, Sakshi, good evening. Sujeet Yadav, good evening. M T Raghav, और जिन बच्चों के नाम मैंने नहीं देख पाई हूँ उन सभी बच्चों को भी गुड इवनिंग। ठीक, सबके सब अच्छे होंगे, है ना? हाँ अच्छे ही होंगे, ठीक है। लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था? ऑर्थोपोडा पढ़ा था। ऑर्थोपोडा में क्या देखा किसी ने घर में जा करके कि चलो आज अपने किचन में देख कर आते हैं कि कॉकरोच है कि नहीं है? ऑर्थोपोडा कीट को देख के भी आए कि उसकी संरचना में क्या था? संधियुक्त पाद आपको नजर आए होंगे, काइटिन युक्त पदार्थ आपको जो बाहर कंकाल था वो भी पर, नजर आया होगा, है ना। ये सारी चीजें आपके आसपास ऑर्थोपोडा घूमते रहते हैं, लेकिन आप देखते नहीं हो, आप इग्नोर कर देते हो, कीड़ा बोलते हो आप उसको, हैं ये तो कीड़ा है, भगाओ इसको, ठीक है।
हाँ, उसके लिए आप भी राक्षस थे, है ना। जब मैंने कहा था कि कीटों में कैसी लेंस पाए जाते हैं, संयुक्त और सरल। संयुक्त यानी कि अधिक लेंस पाए जाते हैं, एक से अधिक संख्या में लेंस पाए जाते हैं, जिससे वो आपको कैसे दिख रहा होता है, ऐसे ऐसे कैसे कोलाज के रूप में देखता है। सभी को क्लियर था? ठीक है, मुझे लगता है अब सारे बच्चे ही आ चुके हैं। लाइक का टारगेट जरूर देखिएगा, बच्चे सारे आ चुके हैं और वहां पर देखो मेरे बोलते ही लाइक का टारगेट वहां डाल दिया जाता है, इसलिए लाइक वहां तक पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है, बाकी पढ़ाना मेरा काम है। जैसा कि आप सभी को पता है, अब हम मोलास्का में आ गए। ऑर्थोपोडा के बाद हम पढ़ते हैं मोलास्का। बारिश का मौसम हो रहा है, पकौड़ी चाय चाय पकौड़ी खा लिया, आहा आहा कर दिया। उसके बाद ओ एम ई कर रहे थे, तो ओ यानी कि ऑर्थोपोडा हम पढ़ चुके हैं। ई मतलब क्या होगा, ओ एम जी ई करते हैं ना, तो ओ एम यानी कि मोलस्का। अब क्या पढ़ने वाले हैं, मोलस्का। नीट वाला गुड इवनिंग, एक बारी में इतने मैसेज मत करो, और भी जितने बच्चे सभी को good evening. Sameen Ansari good evening, Sahil good evening. ठीक है, अब देखेंगे यहाँ पर, जैसे कि आप यहाँ पर अभी संरचना देख लो, मोलास्का के जीवों की संरचना कुछ इस तरीके से होती है, ये हमने देख लिया। मोलास्का के कुछ जनरल कैरेक्टर देखते हैं कि आखिर क्या क्या संरचनाएं होती है। सबसे पहले मोलास्का, हम क्या कह रहे हैं मोलास्का। आप इससे ये वर्ड तो याद कर लो कि माँ यानी कि मुलायम, अर्थात जो मोलास्का होते हैं, जो मोलास्का संघ के जीव होते हैं, उनका जो शरीर होता है वो कोमल होता है। समझ गए? तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट क्या आएगा, जो भी मोलास्का के जीव के यानी मोलास्का संघ के अंतर्गत जीव आते हैं, उन सभी का जो शरीर होता है वो बहुत कोमल होता है। ठीक है, तो मोलास्का क्या है पॉइंट। अब हम इनके जनरल कैरेक्टर लिख रहे हैं, अर्थात इसमें कैसे शरीर वाले, कोमल शरीर वाले जीव आते हैं, शरीर वाले जीव आएंगे। ठीक है, याद रखोगे, माँ से मुलायम, मुलायम को कोमल भी कहते हो, तो माँ से याद रखोगे मुलायम, मुलायम यानी कि कोमल युक्त शरीर इनका होता है। ये बात क्लियर। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन ये होता है, प्राणी जगत का दूसरा सबसे बड़ा जो संघ होता है वो कौन होता है, हमारा मोलस्का होता है। ठीक है, तो प्राणी जगत का दूसरा सबसे बड़ा, मैंने पहला नहीं कहा, प्राणी जगत का, ठीक है, कौन सा दूसरा बड़ा संघ, दूसरा सबसे बड़ा संघ कौन होता है, सबसे बड़ा संघ कौन होगा हमारा, मोलस्का होता है। ठीक है, कौन होता है, मोलस्का होता है। ये बात क्लियर सभी को? याद रखोगे, अगर आपसे पहला पूछा जाता है तो प्राणी जगत का जो पहला सबसे बड़ा संघ पाया जाता है वो कौन होता है, ऑर्थोपोडा होता है, जिसके अंतर्गत जितने भी कीट पतंग थे वो सभी आते हैं। दूसरा जो सबसे बड़ा प्राणी जगत का संघ होता है वो आता है मोलस्का। कान खोल के, आंख खोल के सुन लो, देख लो, समझ गए? तो मोलस्का क्या है, दूसरा सबसे बड़ा यहाँ पर संघ कहा जाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर? अब हम चलो इसके हम कुछ जनरल कैरेक्टर यानी कि जो सामान्य लक्षण है उसकी बात करते हैं। सामान्य लक्षण क्या क्या होंगे जो हमने वर्गीकरण के आधार के पॉइंट पढ़े थे। सबसे पहले हमने देखा था शारीरिक संगठन कैसा होता है, है ना। शारीरिक संगठन की बात जब हम करते हैं, शारीरिक संगठन किस तरीके का है इसके अंदर, तो आप सभी को मैंने ये बात रटा दी है कि एस्केहेलमिन्थीस से जितने भी ऊपर के आपने जीव पढ़े हैं सबके शरीर में जो शारीरिक संगठन पाया जाता है वो कैसा पाया जाता है, अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन। ये कॉन्सेप्ट क्लियर सभी को क्लियर? ठीक है, तो ये क्या होगा, इसमें पाया जाता है अंग तंत्र स्तर का, अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन। कॉन्सेप्ट क्लियर? अब दूसरी बात क्या करते हैं हम, दूसरी बात करते हैं हम समिति की, है ना, समिति की बात करते हैं। अच्छा, अभी हम इसका ना एग्जाम्पल भी देख के चलते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आपके दिमाग में तारा मछली आपने देखी है, है ना, देखिए स्टार फिश हमने जिसको बोला है, स्टार फिश का आप एक अपने दिमाग में तस्वीर याद कर लो। स्टार फिश की अगर मैं आपको संरचना दिखाऊं तो कुछ इस तरीके से होती है, ये देख रहे हो इस तरीके से, ये क्या होती है, स्टार फिश की संरचना होती है इस तरीके से। नहीं, ये स्टार फिश की यहां नहीं आएगी, sorry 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 sorry. Mollusca के अंतर्गत आप किसकी आ, किसकी संरचना, आपने घोंघा देखा होगा, घोंघे की संरचना आप सभी ने देखी होगी, कुछ इस तरीके की होती है, ठीक है। ये इसमें दो एंटीने लगे हुए, अब मेरे से अच्छा बन गया तो ठीक है, कुछ इस तरीके से होगी ये। ये क्या होता है, घोंघा सा देखा आपने, है ना, सबने देखा है इस तरीके की संरचना को। हाँ, याद रखोगे ये क्या है, घोंघा है। लो इसकी स्माइल बना देते, जब तक ये हंसेगा नहीं तब तक कैसे अच्छा लगेगा। ये संरचना जो है वो घोंघा की है। अब अगर मैं बात करती हूँ इसकी समिति की, तो आप विभाजित करूंगी तो आपको पता चल जाएगा ये सिर्फ दो बराबर भागों में विभाजित हो सकता है। अगर आप इसको एक अक्ष से ज्यादा बार काटने की कोशिश करोगे तो ये कभी भी बराबर भागों में विभाजित नहीं होता है। तो इस तरीके की जो सममिति होती है उसे हम क्या कहते हैं, द्विपार्श्व सममिति कहते हैं। यानी कि अगर सोचो कि मैं यहाँ पर घोंघा हूँ, ठीक है, और मुझे बीच से काट लो, तो मैं कैसे होंगी, दो बराबर भागों में विभाजित होगी। एक एंटीना मेरा यहाँ है, एक एंटीना यहाँ है, एक आंख मेरी यहाँ है, एक यहाँ है, है ना। तो यहाँ पर सममिति कैसी है, द्विपार्श्व सममिति है। कैसी सममिति है, द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है।
ठीक है, कैसे प्राणी होते हैं? अगर हम बात करते हैं समिति के बाद इनके पाचन तंत्र की बात करते हैं, है ना। पाचन तंत्र की बात करेंगे तो पूर्ण पाचन तंत्र पाया जाएगा, ठीक है। परिसंचरण तंत्र की बात करेंगे, परिसंचरण तंत्र की बात जब हम करते हैं तो इनमें कैसा परिसंचरण तंत्र पाया जाएगा? खुला परिसंचरण तंत्र। अब देखो, मैं अभी यहाँ पर आपको पता है मैं लाइन वाइज से चल रही हूँ। जैसे हमने वर्गीकरण के आधार में सबसे पहले शरीर का संगठन देखा था, उसके बाद हमने क्या देखा था, यहाँ पर समिति देखी थी, है ना। समिति के बाद हमने क्या देखा, पाचन तंत्र देखा। पूर्ण पाचन तंत्र से क्या समझते हैं आप? पूर्ण पाचन तंत्र अर्थात जिसमें क्या होगा, भोजन के अंतर्ग्रहण के लिए भी छिद्र पाया जाएगा और उसके उत्सर्जन के भी छिद्र पाया जाएगा। तो यहाँ पर छिद्र कितने होंगे? दो होंगे। अलग अलग स्थान से यहाँ पर अंतर्ग्रहण और उत्सर्जन की क्रिया होती है। तो अगर ऐसी क्रिया जिस जिस भी जीव में पाई जाती है उनको कहते हैं हम कि इनमें पूर्ण पाचन तंत्र पाया जा रहा है। तो हमारा जो मोलास्का संघ के अंतर्गत जितने भी जीव आते हैं इनमें पूर्ण पाचन तंत्र आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और परिसंचरण तंत्र की जब हम बात करते हैं, परिसंचरण तंत्र जो रक्त घूम रहा है इनकी पूरी बॉडी में, अगर वो कैसा होगा, बंद वाहिकाओं के अंदर अगर उस बॉडी में वाहिकाएं पाई जाएंगी, रक्त वाहिनी पाई जाएंगी जो रक्त को ले जाने का कार्य कर रही होंगी, अगर इस तरीके से किसी जीव के शरीर में संरचना होगी, रक्त बंद वाहिकाओं में बह रहा होगा, तो ऐसे परिसंचरण तंत्र को हम बंद परिसंचरण तंत्र कहते हैं, है ना। लेकिन जब क्या होगा, शरीर पर यूं ही इसी तरीके से जो रक्त होगा वो बिखरा हुआ रहता है, ऐसा किसी भी उसको परिवहन के साधन की आवश्यकता नहीं होती है, अर्थात ऐसे जीवों में रक्त वाहिनी नहीं प्रेजेंट होती है। तो ऐसा हम क्या कहेंगे कि ये जीवों में जो परिसंचरण तंत्र होता है वो कैसा होता है, खुले प्रकार का परिसंचरण तंत्र। क्लियर? ये बात आप सभी को दिमाग में बैठ गई? क्लियर? सभी को क्लियर, ठीक है। अब आगे चलते, इसके बाद हमने क्या देखा, हमने गुहा की बात करी थी, है। पहले तो कोरिक की बात करते हैं ना, कैसे ये द्विकोरिक है या त्रिकोरिक है, तो आपको याद रखना है कैसे प्राणी होते हैं, ये त्रिकोरिक प्राणी होते हैं। कैसे प्राणी होंगे ये? त्रिकोरिक प्राणी होते हैं। त्रिकोरिक यानी कि ये क्या करेंगे, अपनी भ्रूणी अवस्था में तीनों जर्म लेयर का निर्माण करेंगे। एक्टोडर्म का निर्माण भी होगा, एंडोडर्म का निर्माण भी होगा और मीजोडर्म का निर्माण भी होगा। Concept clear? Clear. इसके बाद कौन सा पॉइंट आता है, गुहा का पॉइंट आता है। तो गुहा कैसी होगी, याद रखोगे ये कैसे प्राणी होते हैं, प्रगुहीय प्राणी होते हैं। कैसे होंगे? प्रगुहीय प्राणी होंगे, अर्थात इनमें गुहा प्रेजेंट होगी। लेकिन प्रगुहीय प्राणी हम ऐसे प्राणियों को कहते हैं जिनमें गुहा का निर्माण किससे होगा, मीसोडर्म से होता है, है ना। जो तीन जर्म लेयर होंगी उनमें से किससे, जो मीजोडर्म होता है उससे यहाँ पर गुहा का निर्माण होता है। तो ऐसे जीवों को हम कहते हैं प्रगुहिया जीव। कॉन्सेप्ट क्लियर? आगे सबको समझ में? समर यादव, आपको telegram group को ज्वाइन करना होगा क्योंकि वहीं पर नोट्स मिलते हैं। सभी को क्लियर है, मुझे जहां तक लग रहा है सबको क्लियर है। अच्छा, और साथ में आ, ठीक, चलिए लाइक शेयर जरूर करते रहिए, ये तो आपका धर्म है। ठीक, अब देखो आगे क्या है और क्या क्या बातें होंगी, ठीक है। और हम बात करेंगे खंडी भवन हमें देखने के लिए मिलता है, है ना। हम क्या बोलेंगे, इसमें खंडी भवन देखने के लिए मिलेगा, आंतरिक खंडी भवन हमें देखने के लिए मिलेगा। तो इसका मतलब है कि इसका जो शरीर होगा वो खंडों में विभक्त होगा। इसका शरीर तीन भागों में विभाजित है, विभाजित होता है। शरीर क्या है, तीन भागों में विभाजित है, विभाजित है। देखो कौन कौन से भाग होते हैं ये भी ध्यान रखना है आपने। सबसे पहले अगर बात करती हूं, पहली बात करूंगी क्या होगा, सिर पाया जाएगा, ठीक है। दूसरा जो भाग होता है वो होगा पेशिया पाद, ठीक है, कैसे पाद, पेशिया पाद। और तीसरा जो होता है वो होता है ककुंद, ककुंद यानी कि हम्प, है ना। अभी जो मैंने संरचना बनाई थी आपने देखा, वो स्माइल करता हुआ कीड़ा जो था घोंघा का, उसमें जब हमने संरचना देखी वो किस तरीके से था, इसी तरीके से था, बड़ा स्माइल ये था, ये ये क्या था इसका अब बताती हूँ, ठीक है। ये इसकी आंख है और ये इसके एंटीना है, इस तरीके की संरचना थी, यही देखी थी हमने घोंघे की संरचना। अब देखो क्या होता है यहाँ पे, हम्म शरीर तीन भागों में विभाजित है। कौन कौन से भाग है, ये कौन सा इसका सर वाला भाग है, पहला भाग ये हो गया, ठीक है। दूसरा भाग क्या है, पेशीय पाद। पेशीय पाद यानी कि इनके जो पेशीय पाद होंगे वो पेशियों के बने होंगे, हड्डियां नहीं पाई जा रही, हड्डियां तो खैर पाई नहीं जा रही, पेशियों के बने होते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, ये जो इसके पाद होते हैं। घोंघे को कभी आपने देखना, आजकल बहुत ज्यादा घूम रहे होंगे आपके आसपास। आजकल देखो कितना अच्छा मौसम हो रखा है ना बारिश का, ठीक है। तो घर से बाहर जाओ, बारिश में भीगने मत जाओ भला, ऐसे नहीं कि मैम ने कहा था और वहां घर वालों को बोल रहे हो कि मैम ने बोला था बारिश में भीगो, बारिश में जाओ, बारिश में जाओ, बड़ा अच्छा मौसम हो रखा है। ये वाला बारिश में जाने के लिए नहीं बोला, छाता लेकर के बारिश में जाओ और आसपास देखो कि आपके आसपास प्राणी संघ का, जो प्राणी जगत के कौन कौन संघ प्रेजेंट है, है ना। ऑर्थोपोडा भी आपको मिल ही जाएंगे, एनिलिडा भी आपको मिल जाएंगे, है ना। एक एक एग्जाम्पल दे दो, एनिलिडा का भी देखोगे तो आपको केचुआ भी दिख जाएगा, है ना। उसी के पश्चात अगर हम बात करते हैं किसकी, मोलस्का की, तो मोलस्का में आपको घोंघा देखने के लिए मिलेगा। उस घोंघे को जरा ऐसे देखना गौर से, ऐसे, ठीक है। और देखोगे अरे इसका सर, ये वाला जो एंटीना निकला होगा ना, ऐसे ऐसे वो हिलाता रहता है, वो उसका क्या होगा, वो सर वाला भाग होगा, ठीक है। फिर देखोगे कुबड़ लेकर के बड़े चलता है बेचारा, ऐसा लगता है कि भाई क्या ही उसके क्या, पता नहीं है ना, कुछ सोचते नहीं होगा कि पता नहीं क्या ले जाता होगा अपने कुबड़े में। उसको क्या कहते हैं, जो ये वाला एरिया होता है इसे हम कहते हैं ककुंद, ठीक है, यानी कि हम्प बोलते हैं। और ये जो एरिया है ये इसका क्या है, पेशियापाद है। अब वो बेचारा क्या करता है, उसको लेकर के चल रहा होता है, ठीक है, कुछ नहीं है, वो एक खाली स्थान होता है, गुहा प्रेजेंट होती है वहां पर, लेकिन उसकी संरचना में ये पाया जाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि यहाँ पर जो हमारे मोलस्का जीव होते हैं इनके शरीर पर तीन भागों से बना होता है। कौन कौन से भाग होता है? सिर, ठीक है, पेशियापाद, पेशियों का बना पैर, ठीक, और साथ ही साथ ककुंद, ककुंद यानी कि जो उनकी बॉडी पे हम्प लगा होता है। ये बात क्लियर? हाँ ठीक, ये बात आप सभी को बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। अब यहां पर देखो, आप देखते हो कि उसमें एक ऐसा भाग भी तो है जो थोड़ा सा ऐसा कठोर भाग है, और मैंने शुरू में कहा कि ये बहुत मुलायम प्राणी होते हैं, है ना। इनका जो सर से लेकर ये जो पेशीय पाद वाला एरिया है ये बिल्कुल मुलायम रहता है, लेकिन जो इनका ककुंद होता है ना, ये इसका बाह्य कंकाल जो होता है, ठीक है, किसका बात करी मैंने, जो इनका बाह्य कंकाल जो होता है, ठीक है, ये किसका बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, जिसके कारण क्या होता है, ये क्या होगा, कठोर होता है, इसका बाह्य कंकाल कठोर होता है, है ना। हाँ, बहुत लोग खाते भी है, अच्छा खाते होंगे, डिस्कवरी वगैरह में देखा होगा, है ना। हाँ, बहुत सारे लोग खाते ही ऐसे जीवों को। अब खाने के लिए क्या क्या नहीं खा लेते हैं, सभी कुछ खा ही रहे हैं, समझ गए? हाँ, सभी को क्लियर है। अब देखो तो ये ऐसे करके इनका शरीर विभाजित है। इनका जो बाह्य कंकाल होता है वो किसका बना होगा, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। त्वचा कैसी होगी, त्वचा की बात करेंगे, त्वचा कैसी है, स्पंजी है और कैसी होती है, कोमल होती है। ये बात तो आप सभी को क्लियर है, ठीक है। अब याद रखोगे जो मोलास्का जीव की सबसे अच्छी और सबसे अलग विशेषता होती है, इनमें जीवा पाई जाती है, उस जीवा को कहते हैं रेती जीवा, ठीक है। क्या कहते हैं उसको, इनमें क्या होगी, एक जीवा प्रेजेंट होती है जिन्हें हम कहते हैं रेती जीवा, या आप उसको रेडुला भी कहते हो, रेडुला, ठीक है। ये जो रेडुला पाई जाती है इनमें, ये भोजन को पीसने का काम करती है। अब ये मत सोचना कि उसके इतना छोटा सा जीव रहेगा, उसके मुंह में दांत होंगे, क्या पता हमारी तरह दांत से चबाता होगा, ऐसा कुछ नहीं है। उसमें क्या होगी, रेती जीवा पाई जाती है। जैसे कि कैसे होगी, वो यूं यूं खींचती होगी, ठीक है, भोजन को क्या यूं यूं आराम से घीस रही होगी इस तरीके से, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, रेती जीवा पाई जाती है। और ये लक्षण इसको एकदम अलग रख रहा है और जगत से। इसमें रेती जीवा है भोजन को पीसने के लिए। कॉन्सेप्ट क्लियर? और इंपॉर्टेंट भी है, एक नंबर के लिए कहीं पर भी पूछा जा सकता है, इसलिए आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखना है। क्लियर? श्वसन की बात करेंगे, श्वसन की बात करेंगे तो श्वसन किसके द्वारा होता है? क्लोम के द्वारा। क्लोम क्या होंगे यहाँ पर? जो गिल्स होते हैं उनके द्वारा यहाँ पे श्वसन की क्रिया होती है। ठीक है, ये बात क्लियर है। और किसकी बात करेंगे? जनन की बात करते हैं। जनन कैसा होगा? लैंगिक जनन होगा। ठीक है, लैंगिक जनन होगा। प्राणी कैसे होते हैं? एक लिंगी प्राणी होंगे, एक लिंगी प्राणी होंगे। और कैसे रहते ये? अंडज होते हैं। कैसे होंगे? अंडज होते हैं, अर्थात अंडे से अपने शिशु का निर्माण करते हैं। इनमें क्या होगा? अंडा होगा, उसके पश्चात नए शिशु का निर्माण होगा। क्लियर? बिल्कुल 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 बिल्कुल। मजबूती कैल्शियम के कारण हमारी हड्डियों में क्या है? कैल्शियम ही तो प्रेजेंट है, इसी कारण हड्डियां मजबूत है। ठीक है, पर एक ही मैसेज को हजार बार करोगे बाकी के मैसेज नहीं दिखेंगे फिर मुझे। ठीक, चलो फिर आगे देखें आगे क्या है। अब आगे की ये मैंने बता दिया अंडज है। तो इस तरीके से आपने ये सारे पॉइंट पढ़ लिए हैं। जो मैंने आपको डायग्राम बनाया है ये पाइला का बनाया, इस तरीके से उसकी संरचना होती है। समझ गए सबके सब? क्लियर? फिर से एक बार रिवीजन करें, हम थ्योरी से अब इनके पार्ट का रिवीजन करते हैं। ठीक है, थ्योरी पार्ट को ले पहले इसको देख लेते हैं, पहले इसको पढ़ लेंगे उसके बाद फिर देखते हैं। देखो सबसे पहले मैंने मोलास्का की बात करी। मोलास्का कैसे जीव होते हैं? इनका शरीर म से याद करो कोमल होगा, मुलायम होते हैं, यानी शरीर कैसा होता है? कोमल शरीर वाले प्राणी होते हैं। Concept clear? प्राणी जगत का दूसरा सबसे बड़ा संघ इसको कहा जाता है मोलास्का को, यानी कि ऑर्थोपोडा के बाद जो सबसे ज्यादा जीव पाए जाते हैं वो मोलास्का संघ के पाए जाते हैं। ये कॉन्सेप्ट क्लियर। शारीरिक संगठन, अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन, ये कॉन्सेप्ट क्लियर। समिति कैसी है आप सभी देख करके बता सकते हो कि द्विपार्श्व समिति है। ठीक है, पाचन तंत्र कैसा है? पूर्ण पाचन तंत्र है। परिसंचरण तंत्र कैसा है? खुला है, अर्थात यहाँ पर रक्त वाहिनियां प्रेजेंट नहीं है। प्राणी कैसे होंगे? त्रिकोणिक प्राणी होंगे, अर्थात तीनों जर्म लेयर का निर्माण होता है। ठीक है, और प्रगुह्य प्राणी यानी कि मेसोडर्म से गुहा का निर्माण होता है। ये बात भी क्लियर है। स्क्रीनशॉट के लिए हट जाइए, और टेलीग्राम में क्यों ज्वाइन करने के लिए बोलती हूँ मैं, फिर हट जाइए मैम। हाँ मैं वहीं चली जाती हूँ बाहर, तुम स्क्रीनशॉट ही लेते रहो।
हट जाइए। इतने हर क्लास में लास्ट में बोलती हूँ बच्चों telegram group को ज्वाइन कर दो, क्लास के बाद आपको पीडीएफ नोट्स वहीं मिल जाते हैं। इतना क्यों करना फिर, एह, ये तीन उंगली मारी एह, और एह, और फिर स्क्रीनशॉट ले रहे, और वो स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट के फॉर्म में पड़े ही रहेंगे। उसके बाद ना जो आप सुबह सुबह कहीं जाओगे घूमने तो मोबाइल में क्या होगा, मैम की क्लास पढ़ी शाम छह बजे आपने, ठीक है, और उसका स्क्रीनशॉट खूब मार दिया, तीन उंगली से लगातार मांग मारते रहे, चाहे बटन दबा के मारा, पर तुमने स्क्रीनशॉट रख दिया। छह बजे से लगभग अगले दिन आपको छह बजे वापस मेरी क्लास में आना होगा ना, उस बीच में आपके फोन में हजारों फोटो वहां पर आ गई होगी, और वो जो स्क्रीनशॉट मैम का ऐसा था वो नीचे का नीचे रह गया, और आपकी जो सुंदर सुंदर इतनी प्यारी प्यारी फोटोज खींची होंगी वो सारी ऊपर आ गई होगी, है ना। और फिर किसने जाना वहां स्क्रीनशॉट देखने, और फिर यहाँ आओगे मैसेज करने कि मैम पीडीएफ कहाँ मिलती है, और फिर मैं ये बोलती हूँ telegram group का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाइए और ज्वाइन कीजिए। सबकी यही दिक्कत रहती है, सबकी। नहीं मिलेगा telegram group, हेलो मैम नहीं मिल रहा telegram group, क्योंकि वीडियो ही नहीं देखी है बच्चों ने। ठीक है, समझ गए आप, ठीक है। चलिए फिर हम बात कर रहे हैं शरीर कैसा है, तीन भागों में विभाजित है, सिर, पेशीय पाद और ककुंद में। बाह्य कंकाल कैसा होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का होता है। त्वचा कैसी होगी, स्पंजी होगी, पकड़ लेना कभी घोंगा को, पता चल जाएगा कितना कोमल होता है। पहले तो पकड़ोगे नहीं तुम, मुझे पता है, ऐसे जो डर बैठ जाती होगी। कितने बच्चे पकड़ सकते हैं घोंगा को? है कोई यहाँ पर घोंगा को पकड़ेगा, केचुए को हाथ में ले लेगा? ले सकते हो। अच्छा मेरी भी पिक है, अच्छा अच्छी बात है। फिर मुझे बोलते हट जाओ, ये नहीं बोलते मैम आपने थोड़े से साइड में खड़े होकर के फिर इनके साथ ऐसे करके क्लिक कराओ फोटो, है ना। ये मैंने पढ़ाया है। चलिए सभी को क्लियर था ना, ठीक है। बाह्य कंकाल की बात करें तो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है। तो अच्छा स्पंजी कोमल, पकड़ लेना। अच्छा आप आंसर दे रहे हो कि हाँ मैम पकड़ लेंगे, अच्छी बात है भाई। फिर एक वीडियो डालना जरा, कभी ग्रुप खुलेगा तो फिर डालना, ठीक है, कि किस किस ने दिखाया, फिर मुझे एक्सप्लेन करके बताओगे मैम इसका ये वाला पार्ट ये है, ये वाला पार्ट ये है, ये वाला पार्ट ये है, शेयर करना फिर मेरे साथ। रेती जीवा इनकी सबसे बड़ी विशेषता होगी, मुंह में पाई जाएगी और उससे वो भोजन को पीसने का कार्य करेंगे, है ना। श्वसन क्लोम यानी कि गिल्स के द्वारा होता है, गलफड़ों के द्वारा होता है। जनन कैसा होता है, लैंगिक जनन होता है, एक लिंगी जीव होंगे और साथ ही साथ में अंडज प्राणी होते हैं, अंडे को जन्म देते हैं। क्लियर? अरे अब नहीं बोलूंगी मैं कुछ, चलो आगे। फिर देखो ये वाली बात मैंने बता दी, ये देख रहे हो आप मोलस्का जीव के जीव, ये जो समुद्र में है वो भी सेम वैसी है, और यहाँ पर ये आपने देखा ही होगा, देखो इसको टच करा अंदर भाग गया।
ऐसा हुआ क्या मैम? आप तस्वीर ही वैसे लाए थे। अब पीछे चलते हैं, ठीक है। अब हम इसकी थ्योरी पढ़ते हैं, थोड़ी सी थ्योरी पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में सारी बात बहुत अच्छे से बैठ जाएगी। चलो मोलस्का की बात करें तो मोलस्का दूसरा सबसे बड़ा प्राणी संघ होता है। प्राणी, ये अच्छा मेन बात क्या थी, एक और भी तो रह गया था, आवास की बात छूट गई थी। तो आवास याद रखोगे, स्थल में भी पाए जाते हैं, जो कि आपके घरों में घूम ही रहे होंगे आजकल बाहर, ठीक है। जल में भी पाए जाते हैं, बहुत सारे जलीय मोलस्का भी होते हैं, लवणीय और अलवणीय जल में पाए जाएंगे, ठीक है। अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन होता है और ये कैसे होते हैं, द्विपार्श्व सममित त्रिकोणिक और प्रगुह्य प्राणी होते हैं। ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर है। फिर आगे चले, ये आपने डायग्राम देखने हैं, ये अरे ये वाला देखो, ये बड़ा मस्त है, पर ये गोली नहीं छोड़ता। ऐसा मत सोचना कि डर के मारे क्या घर से बाहर निकल रहे और तुमने आज पहली बार मैम की क्लास में इस कीड़े को देखा है, है ना, घोंघे को देखा है, और फिर जैसे ही दरवाजा खोल रहे बरसात के दिनों में और घोंघा देख गया, अरे बाप रे दरवाजा बंद कर दो, ये तो गोली मार देता हमें। ये नहीं करता ये, ठीक है, ये तो ऐसे दिखा रखा है, लेकिन ये सिर्फ ऐसी पहली वाली संरचना देखना, एक दो सेकंड की जो थी ना वही संरचना है, वो बस ऐसे नहीं उड़ता है, वो तुम्हारे घर में भी नहीं आएगा। देखो शरीर कैसा होगा, कोमल होगा परंतु कठोर कैल्शियम के कवच से ढका हुआ रहता है। इसका शरीर कैसा होगा, अखंडित होता है, जैसे कि सिर, पेशीय पाद और अंतरंग ककुंद में होता है। ये ककुंद कैसा होता है, खोखला भाग होता है। ये बात क्लियर। त्वचा की त्वचा कैसी होगी, नरम होती है और साथ ही साथ स्पंजी होती है। ककुंद के ऊपर प्रवार बनती है, आपने ये देख रही कि ये प्रवार, ककुंद तथा प्रवार के बीच के स्थान को प्रवार गुहा कहते हैं, यानी कि इसके अंदर क्या होगा, गुहा प्रेजेंट होती है, खाली स्थान ही होता है। ये बात भी बहुत अच्छे से क्लियर है। जिसमें पंख के समान क्लोम पाए जाते हैं, क्लोम के द्वारा वो क्या करेगा, श्वसन और उत्सर्जन दोनों का कार्य करता है। सिर पर संवेदी स्पर्शक पाए जाते हैं। एक और पॉइंट यहाँ पर ये भी ऐड करना, सिर पर संवेदी, मैंने बोलने पर बोल दिया था कि यहाँ पर क्या होंगे, इनकी स्पर्शग्राही जो होंगी, जो संवेदी अंग होंगे, इससे वो संवेदनाओं को ग्रहण करेंगे, जो यहाँ ऐसे ऐसे हिलती रहती है, है ना, ये तो आपको क्लियर होगा। तो यहाँ पर संवेदी स्पर्शक पाए जाते हैं। मुख में भोजन को पीसने के लिए, वो जो जीवा थी वो क्या कर रही थी, रेती के समान घिसने का काम करती है, इसे हम रेती जीवा यानी कि रेडुला कहते हैं, ठीक है। सामान्य नर और मादा पृथक होते हैं, इसका मतलब एक लिंगी जीव होंगे। और अगर हम बात करते हैं ये कैसे होंगे, अंड प्रजनक होते हैं, अर्थात अंडे को जन्म देते हैं। परिवर्धन सामान्य लार्वा के द्वारा होता है, अर्थात इसमें कैसा परिवर्धन होता है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, ठीक है। कैसा परिवर्धन होगा, अप्रत्यक्ष परिवर्धन।
बताओ ये क्लियर हुई? अप्रत्यक्ष परिवर्धन क्या होगा? इसका मतलब है कि पहले क्या होगा, यहाँ पर लार्वल स्टेज आएगी और उसके बाद ही नई संतति का निर्माण होता है। ठीक है, मैंने हजार बार बता रखा है। और अगर प्रत्यक्ष परिवर्धन कहीं पर आता है, प्रत्यक्ष परिवर्धन जहां पर आएगा वहां से सीधा जनक से क्या होगा, संतति का निर्माण हो जाता है। ठीक, ये कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। आप सभी को मोलास्का जीव एकदम अच्छे से क्लियर हो चुका होगा, है ना? क्लियर है सभी को? हाँ, मुझे लगा बारहवीं की क्लास है। अच्छा एक और बात सुनो मेरी, सुनो सुनो बहुत अच्छे से सुनो, गौर से सुन लो, अभी बता देती हूँ। देखो, कल शाम पांच बजे मैं यानी कि शालिनी जो आपकी biology टीचर है वो आपके लिए लेकर के आ रही है मैराथन क्लास क्लास ट्वेल्थ के लिए, जहां पर हम चैप्टर नंबर वन और टू के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पूरे चैप्टर का अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो अपने जितने भी बड़े भाई बहन होंगे और जो बच्चा अभी ट्वेल्थ क्लास का हमारे साथ जुड़ा है, कल शाम पाँच बजे जुड़ना बिल्कुल ना भूले, इंपॉर्टेंट क्लास है और फिर से मैराथन लेके चलेंगे। खाना पीना खा के बैठ जाना, पहले ही बता रही हूँ, शाम पाँच बजे से रात आठ बजे तक आपने साथ देना है मेरा भी, मेरी एनर्जी बन करके। ठीक है, तो इसलिए पहले ही अनाउंस कर दिया, आप अपने सारे भाई बहनों को बता देना। अब ये नहीं कि कोई मेडिकल का कोर्स कर रहा होगा, वैसे कर लोगे पर ऐसा भी नहीं है कि हाँ चलो छोड़ो, आगे बोलो। चलो क्लियर है सभी को, करना है, ठीक है, बता देना सभी को। ओके ओके ठीक। हम्म तो यहाँ पर हमने क्या करा, हमने समझा यहाँ पर मोलस्का जीव के बारे में। अब अगर मैं आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछूंगी, जैसे कि हम यहाँ पर देखो संघों को आपको याद करने के तरीके दिमाग में होने चाहिए। जब हम पॉरीफेरा की बात कर रहे थे तो आपने देखा था उसमें हमने एक शुरू से जब हम पढ़ रहे थे उसमें एक विशेष संरचना दिख रही थी, वहां पर हमने नाल तंत्र पढ़ा था, है ना, ऑस्ट्रिया और उसके बाद स्पॉन्जोसील और ऑस्कुलम से बाहर। तो ये क्या था, एक नाल तंत्र था, कैनाल सिस्टम था। ठीक है, फिर हम सिलेंट्रेटा में आए, यहाँ पर सिलेंट्रॉन गुहा थी, दंश कोशिकाएं प्रेजेंट थी, ये कहीं ना कहीं इसकी विशेषताएं थी। टीनोफोरा की बात करते हैं, जीव संदीप्ति ये जो गुण दिखा रहा था चमकने वाला, वो इसका एक विशेष गुण था, जिस आधार पर एकदम आप जीवों को अलग कर सकते हो, वो गुण बता रही हूँ मैं आपको। ठीक है, उसके बाद हम प्लेटीहेलमिन्थीस में आए, देख करके बता सकते हो कि ये चपटा कृमि है, चलो इसको लगा दो कहाँ, प्लेटीहेलमिन्थीस में। ठीक है, साथ ही साथ उसमें उत्सर्जन कोशिका जो थी वो ज्वाला कोशिका थी, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आए हम किसमें, एस्के हेलमिन्थीस में आए। एस्के हेलमिन्थीस जिसमें गोल कृमि आते हैं, इनमें जो उत्सर्जन कोशिका थी उनको हमने क्या नाम दिया है, रेनेट कोशिका दिया है, ये बात क्लियर थी। फिर रेनेट कोशिका एस्के हेलमिन्थीस के बाद एनिलिडा आई, जिसमें हमने सबसे पहले खंडी भवन देखने के लिए मिलता है। सबको क्लियर है, इतना दिमाग में तो था, केचुआ आपको याद रखना था। फिर उसके बाद हम किस में आए, एनिलिडा के बाद हम ऑर्थोपोडा में आए, तो ऑर्थोपोडा की क्या विशेषता थी? संधि युक्त पाद, उसमें काइटिन की बाह्य परत पाई जाती है, बाह्य कंकाल काइटिन का बना होता है। ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर। अब हम आज किस में आए हैं? मोलस्का में आए हैं। तो मोलस्का में आपने क्या देखा, एक नई चीज क्या देखी, इनमें भोजन जमाने के लिए रेती जीवा पाई जाती है। तो इस तरीके से आप छोटे छोटे इनमें अगर अंतर भी देख रहे हो, हर एक पॉइंट में कुछ ना कुछ अंतर तो होगा। बाकी जो समिति वगैरह है, वर्गीकरण का आधार है, वो तो आप वैसे लिखो लोगे, आपको जो बाहर से देखने में पता चल जाएगा, वो सारे आपने वर्गीकरण के आधार में पढ़ लिए। मेन जो लक्षण है वो यही है जिस आधार पर हमने इनको एकदम अलग कर रखा है। क्लियर सभी को? बताओ जल्दी से बताइए, क्लियर क्लियर क्लियर, फिर बताओ। क्या मैं मैम रुक जाओ, मैम रुक जाओ। अच्छा, शाहिल को कितने दिन हो गए क्लास में आने से? अभी उसको लगा कि रुक जाओ मैम रुक जाओ, ये नहीं कि कब से भेज लेता, पहले लिंक भेज देते। बताओ क्लियर? ठीक है, Kanchan, Muskan clear, Neha, Samar, Drashti Bhardwaj very good, Jyotish Kumar, पर वो किसी और को बोल रहे, खैर मुस्कान सिंह को थैंक यू, ओके। <laughs> अक्षय कुमार, ठीक है, सभी को क्लियर हो चुका है। शिवम झा, आरती कश्यप। अब आप जल्दी से कम्युनिटी पोस्ट में जाइए, ठीक है, कम्युनिटी पोस्ट में आपका क्वेश्चन डल जाएगा, वहां पर आपने आंसर देना है, ठीक है। रात आठ बजे फिजिक्स की क्लास के लिए तैयार रहना, और साथ ही साथ जितने बच्चे हमारे साथ नए जुड़ते हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि क्लास के नोटिफिकेशन आपको तभी मिल जाते हैं, है ना। कम्युनिटी पोस्ट में पता चल जाता है आज आपको क्या टॉपिक पढ़ना है और कौन सी क्लास लगी है, तो इसलिए आपको बार बार परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ती है। जिस तरीके से आपके कमेंट में लक्षण दिखते हैं और कॉल जिस जिस तरीके से आती है यहाँ पर, ठीक है, परेशान हो जाते हैं काफ़ी सारे बच्चे। और यहाँ पर याद रखोगे जो हमारे क्लास के पीडीएफ के नोट्स मिलते हैं वो आपको telegram group में मिलते हैं। वो कहाँ मिलेगा? नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको telegram group का लिंक दिया गया है, आपको क्लिक करके ज्वाइन करना है। और अगर वहाँ से नहीं हो रहा है आपको तो telegram group को पहले डाउनलोड करो फ़ोन में, उसके बाद क्या करोगे, वहाँ पर जा करके SCIENCE DEEWANE VIDYAKUL सर्च करोगे तो telegram group में ज्वाइन कर देना, ठीक है। बस यही क्या है आज की क्लास है। हमने आज मोलास्का के बारे में पढ़ा, नेक्स्ट क्लास में हम इकाइनोडर्मेटा पढ़ेंगे, फिर हेमिकॉर्डेटा और फिर कॉर्डेटा, और इस तरीके से हमारे सारे फाइलम कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।